तो के एफ वैल्यू अक्सर ज़्यादा किसका होता है? कैम्फर का, कैम्फर का। तो हम यहाँ लिख दे रहे हैं camphor is used as solvent to determine molecular weight because it have high KF value and causes more depression in freezing point, more depression in freezing point. Clear? थोड़ी सी बात जरा और कर ले बेटा हम लोग। जैसे पहाड़ी इलाकों में कभी आप गए होंगे तो खैर हम लोग तो यहाँ लखनऊ में रहते हैं भाई, मैदानी इलाकों में, यहाँ का दिनचर्या बिल्कुल आसान है, लेकिन पहाड़ी इलाकों में दिनचर्या बड़ा मुश्किल है। यहाँ ठंड कम पड़ते हैं लेकिन पहाड़ों पर ठंड बहुत ज़्यादा पड़ता है। तो वहाँ पर जब ठंडक पड़ती है बेटा, बर्फ़ बाहर गिर रहे होते हैं, तो उस दौरान हम कार का या बाइक का रख रखाव कैसे करते हैं? भाई मान लीजिए आप रात में कहीं गए हैं पार्टी में, रात भर पार्टी आप मनाए, ग्यारह बारह बजे वहाँ से निकलने लगे, बाहर कार आपकी खड़ी थी और कार जब आप सेल्फ ले रहे हैं, चालू कर रहे हैं, कार ही नहीं चालू हो रहा है। क्यों? क्योंकि टेम्परेचर इतना डाउन हो गया है, बर्फ़ पता चला गिर गया है कार के ऊपर, उसके अंदर का जो पेट्रोल है वो अंदर जम गया है इंजन के अंदर। ओके, हो सकता है भाई जीरो से टेम्परेचर दो ही तीन डिग्री नीचे गया हो तो पानी तो जम ही जाएगा। हो सकता है पेट्रोल का भी फ्रीजिंग पॉइंट के नीचे अपने चला गया हो तो तो भी जम जाएगा। बात स्पष्ट हुआ? या मान लीजिए आप बाथरूम में गए नहाने के लिए, सोचे लाओ मंजन कर लें, तब तक देखे पानी ही जम गया। अब आप बर्फ़ से थोड़े नहाएँगे, तो पानी जमने ना पाए, हम लोग करते क्या हैं, उस पानी को ना जमने के लिए ना जमाने वाला सब्सटेंस यूज करते हैं, जो फ्रीजिंग को रोके, उसे कहते हैं एंटी फ्रीजिंग सब्सटेंस। तो उसमें हम करते क्या हैं, इथाइलिन ग्लाइकॉल है, मेथेनॉल, मेथेनॉल तो खैर जहरीला होता है, एथेनॉल है, एथिल अल्कोहल वगैरह है, ग्लिसरॉल है, ये सब हम मिला देते हैं। तो मिलाने से क्या होता है, उसकी फ्रीजिंग पॉइंट क्या होती है बेटा, और डिप्रेस कर जाती है, फ्रीजिंग पॉइंट और डिप्रेस कर जाता है।
ओके, तो जो सब्सटेंस पानी में मिलाए जाएं उनकी फ्रीजिंग को रोकने के लिए उसे कहा जाता है एंटी फ्रीजिंग सब्सटेंस। हालांकि पानी जमना बंद थोड़े करेगा, जमेगा तो है ही, लेकिन जीरो पर ना जम के हो सकता अब वो जीरो पर ना फ्रीज होकर के हो सकता अब वो माइनस थ्री पर जाके फ्रीज हो, माइनस टेन पर जाकर फ्रीज हो, जिस मात्रा में, जिस रेशियो में आप एंटी फ्रीजिंग एजेंट मिलाएंगे। तो एंटी फ्रीजिंग एजेंट को आप लिख लीजिएगा, ethylene glycol, glycerol, ethyl alcohol etcetera are used as anti freezing agent. Anti freezing agent ध्यान रहे भाई, delta T F equal to आप पढ़ते हैं के एफ इंटू मोलल्टी के, और मोलल्टी को जब आप खोलेंगे तो weight upon molecular weight into one thousand into weight of solvent in gram. Okay, तो अगर आप इसको थोड़ा सा और समझें तो जिस सब्सटेंस का मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा होगा, ध्यान दें, वो फ्रीजिंग पॉइंट में depression कम करेगा, और जिस सब्सटेंस का मॉलिक्यूलर वेट कम होगा वो फ्रीजिंग पॉइंट में depression ज़्यादा करेगा। तो जरा आप बताइए, एथिलीन ग्लाइकॉल और ग्लिसरॉल में किसका मॉलिक्यूलर वेट कम है? भाई ये ग्लाइकॉल है और ये ग्लिसरॉल है, ये ग्लिसरॉल है, तो इसका मॉलिक्यूलर वेट कम है। तो जनरली इथाइलिन ग्लाइकॉल का इस्तेमाल हम एंटी फ्रीजिंग एजेंट के रूप में करते हैं। इनका इस्तेमाल करने के पीछे और मुख्य उद्देश्य क्या है? ये पानी में अच्छी तरीके से मिजिबल हो जाते हैं बेटा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग करके। तो आपके एनसीईआरटी की किताब में जो पॉइंट लिखा गया है एनसीईआरटी की बुक में, वो हम लाइन बाय लाइन अक्षरशः वैसे ही लिख दे रहे हैं। यहीं पर 35% V by V ethylene glycol solution used as anti freezing agent या anti freezing, anti freeze, anti freeze in cars for cooling of engine.
तो इसको कॉपी में कहीं आप अपने लिख लीजिएगा भैया, या स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इसका। अगली बात, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा बेटा। ओके, तो इसको मिटा दें बच्चों आप। तो ये थोड़ी सी चर्चा जो हम लोग यहाँ पर किए बेटा, ये depression in freezing point के बारे में था। यहाँ पर फार्मूला आप लोगों ने ढेर सारा देखा पिछले वीडियो में। फार्मूला आपने कौन-कौन सा देखा था, फिर से एक बार फार्मूले को ड्राइव कर लें हम लोग। Delta T F equal to K F into molality के था, ठीक। यहीं पर delta T F equal to K F into N one into one thousand upon solute के मोल्स, सॉल्वेंट के मास हुआ। इसी को आप delta T F equal to K F into number of molecules of solute into 1000 upon N A into weight of solvent in gram. <coughs> Clear? यहीं पर इसको आप वेट के टर्म में लिखते थे, delta T F equal to K F into W one upon M one into one thousand into weight of solvent in gram. ये सॉल्यूट का वेट है, ये सॉल्यूट का मोलर मास यानी मॉलिक्यूलर वेट है, सॉल्वेंट का वेट है 1000 ऊपर, और ये के एफ हुआ। वहीं पर एक और रिलेशन आप पढ़े थे बेटा कि delta T F equal to K F into P naught minus P S upon P naught into एक हज़ार अपान एम टू। ये रिलेशन था, किसके किसके बीच का रिलेशन था भैया? Relative lowering in vapour pressure और फ्रीजिंग पॉइंट के बीच का। ये रिलेशन कहाँ से आया था? हमने आपको पीछे फार्मूला बताया था, P naught minus P S upon P naught equal to molality into M two upon one thousand. यहाँ से एम की वैल्यू ला करके हम लोग यहाँ पर पुट कर दिए हैं बेटा। तो ढेर सारे इक्वेशंस हैं। जब आप delta T B delta T F को इक्वेट करेंगे तो delta T B upon delta T F equal to K B upon K F, इस इक्वेशन से भी कभी-कभी आप सवाल सॉल्व करते थे। तो हम लोगों ने कौन-कौन सी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी पढ़ा बेटा? Relative lowering in vapour pressure, elevation in boiling point और depression in freezing point. अब हम लोग तीसरा कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी पढ़ेंगे, सॉरी चौथा कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी पढ़ेंगे, कौन सा? ऑस्मोटिक प्रेशर। ऑस्मोटिक प्रेशर, जिसे हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। Okay, thank you.